है आपका मेरे YouTube चैनल में। तो आज हम यूज़ करने वाले हैं, देखिए इस तरीके से बचे हुए पीसेस होते हैं, सूट में से, ब्लाउज़ में से कोई भी पीसेस हैं, उन्हीं का यूज़ करने वाले हैं हम और एक नई ट्रिक मैं यूज़ करने वाली हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए कपड़े के इस तरीके से तीन छोटे छोटे पीसेस लिए हैं। ये जो दो पीसीज हैं इनके मेज़रमेंट सेम है, मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ये जो एक बड़े वाला पीस है इसके मेज़रमेंट भी बता देती हूँ मैं आपको क्या है। ये है थर्टीन पॉइंट फाइव इंच और इस तरीके से है नाइन पॉइंट फाइव इंच। तो हमें थ्री पीसीज ही चाहिए। अब हमें क्या करना है, ये जो बड़े वाला पीस है इसे ऊपर की तरफ से हल्की सी आपको राउंड में शेप दे देनी है। तो ये हमने कट कर लिया इस शेप में। अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें इन पीसीस को जॉइन करना है इसके साथ। जॉइन कैसे करना है, यहाँ से आपको निशान लगाना है। देखिए ये मैंने निशान लगा लिया 3.5 इंच पे। तो दोनों तरफ आपको 3.5 इंच पे निशान लगा लेना है। उसके बाद जो हमने कट किया था उसे हम यहाँ पे इस निशान के साथ रखते हुए दोनों तरफ से जॉइन कर देंगे। देखिए इस तरीके से इसे पलटना है इसके ऊपर और लंबाई में सिलाई लगा लेनी है। सेम ऐसे ही ये दूसरे वाला पीस रखना है और यहाँ पे भी आपको सिलाई लगा लेनी है। तो सिंगल पीस हमारे पास रेडी हो गया। अब कोई भी अंदर की तरफ जो लाइनिंग वाला पीस यूज़ करना चाहते हैं उसको रखना है, चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है, थोड़ा सा छोड़ देना है और एक्स्ट्रा कट कर लेना है। ये हमारा हो गया। अब छोटे छोटे नोचेस लगाने हैं और हमें इसे सीधा कर लेना है। तो बहुत ही इजी तरीके से हमारा ये पर्स बनके रेडी हो जाता है। अब हम यहाँ से इसे सीधा कर लेंगे। तो ये मैंने इसे कर लिया सीधा और जहाँ से हमारा थोड़ा सा छोड़ा हुआ था, जहाँ से हमने ओपन किया था, इसे यहाँ से बंद करते हुए टॉप स्टिच लगा लीजिए। तो देखिए हमारे पास सिंगल एक पीस रेडी हो जाएगा। देखिए मैंने टॉप स्टिच लगा लिया। अब इसे फोल्ड करना है वन टू और नीचे की तरफ से थ्री और दोनों साइडों पे आपको इसके सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए दोनों तरफ मैंने इस पे सिलाई लगा ली। अब आप इसमें स्टिच बटन लगाना चाहें, वेलक्रो लगाना चाहें, कुछ भी लगा सकते हैं। इस तरीके से मैग्नेटिक बटन भी मिलते हैं, वो भी लगा सकते हैं। तो कुछ भी आपके पास जो भी ऑप्शन अवेलेबल हो वो आपको लगाना है। तो उसके लिए इस तरीके से निशान लगाते हुए देखिए छोटे से हम होल बना लेंगे और मैग्नेटिक बटन को देखिए मैंने लगा लिया है। तो नीचे की तरफ हमारा पर्स आ गया। तो इसमें थ्री पॉकेट्स हैं देखिए, और कितनी जल्दी ये बन के हमारा तैयार हो गया। तो सिंपल और इजी तरीके से बना है और कितना प्यारा लग रहा है देखिए इस तरीके से। तो आप भी बचे हुए कपड़े से इस तरीके से पार्टी वेयर पर्स घर पे ही बना सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.